विवादित ढांचा को लेकर ऐतिहासिक फैसला जो है वो आज आएगा। फैसले को लेकर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। सरयू घाट से लेकर मठ मंदिरों पर जवान मुस्तैद हैं। सभी प्रवेश मार्गों पर चेकिंग की जा रही है। तो सुरक्षा के भी पूरे इंतजाम जो है वो किए गए हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ये हाई प्रोफाइल मामला भी है, क्योंकि इस पूरे मामले में बड़े-बड़े नेताओं का नाम है। तो ऐसे में सभी की नजर बनी हुई है। पूरे के पूरे 28 साल के बाद ये फैसला जो है आना है।
Ayodhya जनपद के पूरी पुलिस को हमारी एलआईयू की जो शाखा है, हमारे जो स्पेशल ब्रांचेज हैं, हम लोगों ने आपस में कोऑर्डिनेशन करके सभी जगह पुलिस को अलर्ट कर दिया है। सादे कपड़े में हमारे पुलिसकर्मी भी लगे हुए हैं और जो गवर्नमेंट की पॉलिसी कोविड नाइन्टीन को लेकर है कि एक जगह लोगों को एकत्रित नहीं होने देना है, ज़्यादा लोगों को डिस्टेंस, सोशल डिस्टेंस को बनाए रखना है, इसको हम लोग पूरी तरह से Ayodhya जी में लागू करेंगे।
तो ऐतिहासिक फैसला है, सभी की नजर इस फैसले पर बनी हुई है। हम भी आपको पल पल की अपडेट बताएंगे और ज्यादा जानकारी के साथ सीधा रुख करते हैं हमारे संवाददाता गगन मिश्रा का, जो सीधा लाइव हमारे साथ बने हुए हैं। गगन, सुरक्षा के हिसाब से किस प्रकार के इंतजाम, किस प्रकार की व्यवस्था, सभी प्रवेश मार्गों पर चेकिंग की जा रही है, जवानों को खड़ा कराया गया है, जवान मुस्तैद है, किस प्रकार की सुरक्षा के इंतजाम है गगन, क्योंकि आज का दिन बेहद खास है।
देखिए बिल्कुल, क्योंकि पुलिस के सामने काफ़ी चुनौतियां हैं इस बात की क्योंकि सूबे का जो शांति व्यवस्था है वो बनी रहे, बरकरार रहे। इसको लेकर लखनऊ से बाहर के जिलों की बात करें तो जितने भी Ayodhya के आसपास के जिले हैं वहां पर काफ़ी जो संवेदनशील इलाके हैं वहां पर ज़्यादा फोर्स डिप्लॉयमेंट की गई है। सोशल मीडिया पर पुलिस ध्यान दे रही है। अगर लखनऊ की बात करें तो जहाँ पर ये फैसला सुनाया जाना है, ये पुरानी हाईकोर्ट के अंदर CBI की विशेष अदालत बैठती है, जहाँ पर मजिस्ट्रेट आज एस एन या, एस के यादव आज फैसला सुनाएंगे।
जी।
वहां पूरी तरह से बैरिकेटिंग लगा दी गई है, मीडिया के लिए ब्लॉक बनाया गया है, यहां पर सिर्फ मीडिया की एंट्री होगी।
हम्म।
जो वकील, क्योंकि इसी के पास आ, आ, कई कोर्ट्स हैं, चाहे वो सीजीएम कोर्ट की बात करें या फिर सिविल कोर्ट की बात करें, तो तमाम कोर्ट हैं, तो वकीलों का जमावाड़ा यहाँ पर लगा रहता है। लेकिन आज कहा गया है कि इस इलाके में कोई भी नहीं आएगा, पुलिस की डिप्लॉयमेंट यहाँ पर तैनात है। क्योंकि पहले कहा जा रहा था कि, कि मजिस्ट्रेट ने आज सभी बत्तीस आरोपियों को कोर्ट में पेश होने के लिए कहा था कि कोर्ट में पेश होंगे, लेकिन जो सूचना आ रही है ये कि लाल कृष्ण आडवाणी, मुरली मनोहर Joshi, नृत्य गोपाल दास, उमा भारती, Kalyan Singh ये आज कोर्ट में नहीं आएंगे, क्योंकि ये संभावना थी कि ये लोग आएंगे तो क्योंकि उनके पास जेड श्रेणी की सुरक्षा है तो उसको भी देखते हुए पूरी व्यवस्था की गई थी।
जी।
लेकिन पूरी तरह से यहाँ पर फोर्स तैनात है, किसी भी हाल में कोई भी आप, आ, पुलिस नहीं चाहती है कि कोई भी माहौल खराब हो या किसी प्रकार से कोई अप्रिय घटना घटे या फिर जो लोग यहाँ पर आएंगे उनको सुरक्षा दी जा सके। इन तमाम चीज़ों को लेकर पुलिस ध्यान दी है। लेकिन सबसे बड़ी बात है पूजा, क्योंकि अट्ठाईस साल बाद ये फैसला आने जा रहा है।
जी।
हालांकि जो तेजी पकड़ी है वो तो अप्रैल दो हज़ार सत्रह से ही पकड़ी थी, लेकिन इंतजार लंबा था और सभी को, क्योंकि नौ जब नवंबर में जब Ayodhya राम जन्मभूमि में परिणाम आया तो उसके बाद ये कहा जा रहा था कि अब इसकी इतनी महत्वता नहीं है, लेकिन इसकी महत्वता इस मायने पे ज़रूरी है क्योंकि यही एक ऐसा पल था जब छः दिसंबर उन्नीस सौ नब्बे में बाबरी मस्जिद का जो ढांचा था वो गिराया गया था। उसी के बाद पूरा विवाद शुरू हुआ था। उसी का विवाद जब शुरू हुआ था और उसी के एफआईआर जब यहाँ पर दर्ज होने के बाद CBI को ये मामला टेक ओवर हुआ, टेक ओवर किया था, उसके बाद पूरा केस चला है। तो तमाम चीज़ों को लेकर इन बत्तीस आरोपी में, जिसमें उनचास आरोपी थी, सत्रह के देहांत हो चुका है, लेकिन बत्तीस आरोपियों में केस चला आ रहा है अट्ठाईस साल से।
जी।
वो आज की तारीख जब एस के यादव जो न्यायाधीश हैं CBI की विशेष अदालत के, वो
लेकिन गगन, तमाम हमने दलीलें भी देखी, पक्ष विपक्ष अपनी बातें रखते हुए नजर आए, तमाम दली, दली, दलीलें देते हुए नजर आए। ऐसे में क्या लगता है कि आज एक बार क्या फिर से इस फैसले को सुरक्षित रख लिया जाएगा क्या, या उम्मीद है कि आज फैसला आ ही जाएगा?
अब देखिए, ऐसे तो हम संभावना लगा सकते थे कि शायद आज फैसला ना सुनाया जाए, लेकिन तारीखों पर ध्यान दीजिए, तारीखें बहुत महत्वपूर्ण हैं।
हम्म जी बिल्कुल।
आज की जो तारीख है तीस सितंबर, आज से दस साल पहले तीस सितंबर दो हज़ार दस को हाईकोर्ट ने राम जन्मभूमि को लेकर एक फैसला सुनाया था, तो इस मायने में तारीख आ, काफी मायने रखती है। दूसरा, जो इस कोर्ट के विशेष न्यायाधीश सुरेंद्र कुमार यादव हैं, उनको आ, उनका आज आखिरी दिन है, आज वो रिटायर हो जाएंगे क्योंकि उन्हें एक साल का आ, सेवा विस्तार मिला था। आज आखिरी दिन है, वो आखिरी फैसला सुनाने जा रहे हैं अपना, आज के बाद वो रिटायर हो जाएंगे। तो ये माना जा रहा है कि आज किसी भी हाल में न्यायाधीश फैसला सुनाएंगे, इसी के लिए आज सभी को पेश होने के लिए यहाँ पे कहा भी गया था। तो सुरक्षित रखने का कोई अभी इस तरह से संभावनाएं नहीं है कि इसको फैसला सुरक्षित रखा जाएगा, फैसला आज ही सुनाया जाएगा क्योंकि न्यायाधीश का आज आखिरी दिन है, आज के बाद रिटायर हो जाएंगे।
जी।
सुप्रीम कोर्ट ने भी सख्त निर्देश दिए थे CBI की विशेष अदालत को कि आप किसी भी हाल में इकतीस अगस्त तक फैसला सुनाइए, लेकिन क्योंकि लॉकडाउन के दौरान जो कार्रवाई थी वो थोड़ी सी हल्की पड़ गई थी, धीमी पड़ गई थी, गवाही नहीं हो पा रही थी, बयान दर्ज नहीं हो पा रहे थे, उसको लेकर एक महीने का मोहलत और मांगी थी कोर्ट ने।
जी बिल्कुल।
एक महीने की मोहलत आज खत्म हो गई थी। सोलह सितंबर को ही ये कह दिया गया था कि अब कोर्ट तीस सितंबर को फैसला सुनाएगी। तो आज अट्ठाईस साल से जो ट्रायल चला रहा था विवादित ढांचा विध्वंस मामले में, आज उसका फैसला सुनाया जाएगा। काफी तारीखें हैं इसमें और काफी मायने इन तारीखों का, उसको अगर हम।
चलिए बिल्कुल गगन, आप नजर बनाए रखें, आपसे पल पल की जानकारी लेंगे, अपडेट लेंगे, अपने दर्शकों को बताएंगे। फिलहाल शुक्रिया जुड़ने के लिए, अपडेट देने के लिए।